सो गाइस रिसेंटली यहाँ पे vauld ने जो है 9 मई को विड्रॉल प्रोसेस को लेकर एक अपडेट भेजा है ईमेल के ऊपर। प्लस गाइस जब आप अपनी vauld की वेबसाइट के ऊपर भी लॉगिन करेंगे तो अब सब कुछ यहाँ पे हट चुका है, केवल आपको वॉलेट यहाँ पे नजर आ रहा होगा और यहाँ पे आपको दिख रहा है टोटल क्लेम अमाउंट और एक दिख रहा है विड्रॉबल क्लेम अमाउंट। और गाइस यहाँ पे आप किसी के ऊपर भी क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सेंड का बेसिकली ऑप्शन आ रहा है। तो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि ये मेल के अंदर क्या चीज़ें लिखी हुई है, कैसे आप इनकी जो रिकवरी प्रोसीडिंग्स है, जो वोटिंग प्रोसेस है उसके अंदर कैसे आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कितना असेट्स vauld के पास में बचा हुआ है, कैसे रिकवरी यहाँ पे आपकी पॉसिबल होगी, ये सारी चीज़ जानने को मिलेगी आपको इस वीडियो के अंदर। सो देखिए गाइस यहाँ पे जो पूरा मेल मिला है मैं उसको आपको सिंपली एक समराइज के रूप में यहाँ पे बताना चाहूँगा। बाकी इस मेल की कॉपी भी आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो देखिए पहले हम लोग समझ लेते हैं कि vauld के पास में कितनी लाइबिलिटीज, असेट्स और कितने यहाँ पे क्लेम्स है। तो देखिए अगर मैं लाइबिलिटीज़ की बात करूं तो vauld के पास में 325 मिलियन डॉलर्स के वर्थ ऑफ जो क्रिप्टोज है वो यहाँ पे क्रेडिटर्स जो है उनसे मांग रहे हैं, उनके प्लेटफॉर्म के ऊपर उन्होंने डाले हुए थे, लेकिन vauld अब उसको चुका नहीं पा रहा है। अगर मैं असेट्स की बात करूं तो vauld के पास में दो टाइप की असेट्स है। एक होती है लिक्विड असेट्स। लिक्विड का मतलब ये है कि इंस्टेंटली उनके पास में पैसा इतना पड़ा हुआ है या इतने वर्थ की यहाँ पे क्रिप्टो करेंसी पड़ी हुई है, वो किसी को भी यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। तो vauld के पास में अभी जो लिक्विड के अंदर पड़ी हुई असेट्स वो 115 मिलियन डॉलर्स की है। ऑलमोस्ट उनकी जो लाइबिलिटीज है उसका 36% है। सेकंड गाइस जो उनके पास में असेट्स है वो इलिक्विड असेट्स के रूप में पड़ी हुई है 186 मिलियन डॉलर के अराउंड, और वो उनका सिंपली यहाँ पे 60% है। अब गाइस ये जो इलिक्विड असेट्स है ना वो तीन काउंटर पार्टीज के पास में यहाँ पे पड़ा हुआ है और अभी बेसिकली इसको लिक्विडेट नहीं किया जा सकता है। लीगल ऑप्शन के थ्रू वो बेसिकली उसको जो है लेने की कोशिश करेंगे। पहली गाइस जो काउंटर पार्टी है उन्होंने यहाँ पे नाम वगैरह डिस्क्लोज नहीं किया हुआ है। दूसरी जो काउंटर पार्टी है वो है फ्लिप vauld करके। ये बेसिकली क्या है, vauld की इंडियन कंपनी है, यानी इंडिया में जो ऑपरेशन वो रन कर रहा था वो इसी के थ्रू कर रहा था। अब इसके अंदर क्या पंगा हो गया, ईडी ने इसके जो जितने भी अकाउंट्स वगैरह थे सबको फ्रीज कर रखा है, क्योंकि एक कस्टमर ने कुछ यहाँ पे फ्रॉड वगैरह कर दिया था, जिसके कारण ईडी ने पूरी कंपनी के अकाउंट्स को यहाँ पे फ्रीज कर रखा है। तीसरी गाइस जो इनका काउंटर पार्टी वो है कॉइन लोन करके। तो आप लोगों को पता होगा vauld के ऊपर हमें इंटरेस्ट वगैरह मिला करता था हमारे कॉइन्स वगैरह के ऊपर, तो कॉइन लोन से इन्होंने टाई अप वगैरह कर रखा था। अब वो कंपनी भी ऑलमोस्ट जो है बैंक्रप्सी के कगार पे आ चुकी है और वहाँ पे उन लोगों ने विड्रॉल लिमिट वगैरह लगा रखी है और कुछ अमाउंट इनका एफटीएक्स के अंदर था जो ऑलमोस्ट यहाँ पे बैंकरप्ट हो चुका है और उसके अंदर कोई भी यहाँ पे रिकवरी पॉसिबल नहीं है। तो गाइस इस तरह से इनके पास में लिक्विड और इलिक्विड यहाँ पे असेट्स है। अब गाइस बात करते हैं क्लेम्स की कि कितने इनके पास में क्लेम है। तो गाइस यहाँ पे vauld ने मेल के ऊपर लिखा हुआ है कि 4 जुलाई 2022 इस डेट को यहाँ पे काउंट किया जाएगा, क्योंकि इस दिन से यहाँ पे ऑपरेशन बंद हो रखे थे। तो लेट सपोज अगर आपके पास में एक बीटीसी था और दो इथेरियम थे, मान लीजिए उनकी जो वैल्यू है वो 4 जुलाई को 22,500 डॉलर थी।
तो गाइस यहाँ पे क्या होगा, सिंपली आपको एक परसेंटेज क्लेम निकालना पड़ेगा। तो मान लीजिए अगर आपका एक मिलियन आप मांगते हैं कि vauld के पास में मेरा एक मिलियन है, एक मिलियन मेरे को अब वहाँ से निकालना है या मुझे vauld से यहाँ पे चाहिए, तो एक मिलियन डिवाइडेड बाई टोटल जो लाइबिलिटीज थी 325 मिलियन डॉलर्स की, तो उसका अगर आप परसेंटेज निकालेंगे तो लाइबिलिटीज का परसेंटेज जो है 0.3% आता है स्पेशली आपके लिए। अब गाइस ऐसे ही अगर आप अपने vauld के अंदर या यहाँ पे क्रिप्टो के वॉलेट के अंदर चेक करेंगे तो ये जो टोटल क्लेम अमाउंट आ रहा है वो इसी टाइप का आ रहा है। तो हर जगह आपको ये चीज देखने को मिल जाएगी। अब गाइस बात करते हैं प्रपोजल की कि यहाँ पे vauld किस तरह से जो है बेसिकली इसको रिस्ट्रक्चर कर रहा है। तो vauld ने गाइस यहाँ पे डिसाइड ये किया है कि जितनी भी इनके पास में लिक्विड असेट्स है, यानी जो से मैंने बताया कि इनके पास में इंस्टेंट जो अभी भी पैसा पड़ा हुआ है, अगर मान लीजिए वो उसको लिक्विड असेट्स को यहाँ पे क्या डिस्ट्रीब्यूट करना चाहता है तो उसके दो तरीके सिंपली डिस्ट्रीब्यूट करने के। पहला गाइस जो तरीका है वो आरडीए के थ्रू है, जिसको हम लोग रिवर्स डच ऑक्शन बोलते हैं। अब ये होता है क्या, अभी आगे जाके मैं आपको समझाऊंगा। और दूसरा है कि सभी जितने भी उनके जो क्रेडिटर्स है, जितने भी जो उनसे पैसे वगैरह मान रहे हैं, उन सभी को इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन कर दे। और गाइस इनकी जो इलिक्विड असेट्स है उन्होंने मेल के ऊपर लिखा हुआ है कि वो लीगल ऑप्शन के थ्रू बेसिकली उसको जो है यहाँ पे रिकवरी करने की कोशिश करेंगे, लेकिन उसके ऊपर वो हंड्रेड परसेंट एकदम श्योर नहीं है कि ये पूरी रिकवर हो जाएगी, नहीं होगी, कुछ भी यहाँ पे हो सकता है। अब गाइस बात करते हैं अगर vauld के पास में जो लिक्विड के अंदर असेट्स है, अगर मान लीजिए वो उसको इक्वल यहाँ पे सभी के अंदर डिस्ट्रीब्यूट करता है। डिस्ट्रीब्यूट करने का ये मतलब है कि जिस जिसके जितना भी परसेंटेज ऑफ द क्लेम है सभी को इक्वल तरीके से अगर वो परसेंटेज ऑफ द क्लेम के रूप में डिवाइड करता है तो जितना भी उनके पास में अभी तक पैसा पड़ा हुआ है केवल 36% ही टोटल उनका क्लेम हो पाएगा vauld से। जी हाँ, तो अगर लेट सपोज अगर मेरे एक लाख रुपए यहाँ पे अटके हुए हैं तो केवल 36% ही मुझे यहाँ पे मिल पाएगा, बाकी पूरा का पूरा यहाँ पे डूब जाएगा इसके पास में जो लिक्विड असेट्स है अगर ये उसको डिस्ट्रीब्यूट करता है तो। दूसरा गाइस जो तरीका इन्होंने निकाला निकाला है वो है आरडीए के थ्रू। आरडीए के अंदर गाइस क्या होगा, एक बेसिकली ऑक्शन का प्रोसेस होगा, एक डेट यहाँ पे डिसाइड होगी और जितने भी इनके क्रेडिटर्स हैं उन सभी को यहाँ पे बताया जाएगा कि इस आरडीए प्रोसेस के अंदर आप यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब गाइस इसके अंदर करना क्या होगा, इसके अंदर बेसिकली जो है आपको एक बिडिंग लगानी पड़ेगी कि मान लीजिए अगर मेरा एक लाख रुपए अटका हुआ है तो आपको ऑप्शन दिया जाएगा कि 30% से लेकर 55% के बीच में आप डिसाइड कर लो, अपना परसेंटेज एक डिसाइड कर लो। तो मान लीजिए मैंने अपना परसेंटेज डिसाइड कर लिया कि भैया ठीक है मेरे को सिर्फ 40% अमाउंट दे दो, 60% अमाउंट जो है मैं छोड़ देता हूँ, मेरे को सिर्फ 40% की रिकवरी चाहिए। तो गाइस उसके बाद में जो इनकी इलिक्विड असेट्स है अगर फ्यूचर के अंदर वो लिक्विड के अंदर भी कन्वर्ट होती है तो उसके ऊपर आप अपना हक नहीं जमा पाओगे। मतलब आप ये समझ लो अभी राइट नाउ आप 40% लेके जो है निकल रहे हो सीधे कंपनी से, मतलब vauld को सीधा आपने बाय बाय बोल दिया। सो गाइस इस तरह से अगर आप आरडीए प्रोसेस के अंदर अगर आप मान लीजिए पार्टिसिपेट वगैरह करते हो तो 55% तक का आपका रिकवरी का यहाँ पे चांसेस वगैरह बनता है। अगर मैं यहाँ पे आरडीए के रिजल्ट्स की बात करूँ तो मान लीजिए ऑन एन एवरेज अगर आप जितने भी सभी लोग जो क्रेडिटर्स है अगर वो आरडीए बिड्स के अंदर पार्टिसिपेट वगैरह करते हैं और मान लीजिए सभी को अगर 55% मिलता है तो बाकी बचे हुए जितने भी क्रेडिटर्स होंगे जो आरडीए के अंदर पार्टिसिपेट वगैरह नहीं करेंगे वो बोलते हैं कि भाई मुझे तो पूरा अपना हंड्रेड परसेंट चाहिए, मुझे तो अपना पूरा पैसा चाहिए, चाहे आप लिक्विड से दो इलिक्विड से दो, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं वेट करने के लिए रेडी हूँ। तो उस केस में गाइस उनको 28% मिलने वाला है। और लेट सपोज वहीं पे ये आरडीए का जो परसेंटेज है अगर 30% एवरेज रहता है तो बाकी बचे हुए जितने भी क्रेडिटर्स होंगे उनको 41% मिलेगा। और ये जो परसेंटेज मैं बता रहा हूँ आपको सारी की सारी लिक्विड एसेट्स से यहाँ पे आपको मिलने वाली है। इलिक्विड का तो अभी काम ही नहीं है क्योंकि उसके अंदर अभी कोई भी जो है बेसिकली श्योरिटी नहीं है कि वो लिक्विड के अंदर कन्वर्ट होगी नहीं होगी, उसके ऊपर कोई भी श्योरिटी नहीं है। तो देखिए गाइस अगर मैं एक ओवरऑल यहाँ पे समराइज की बात करूँ तो यहाँ पे अगर आप आरडीए प्रोसेस के अंदर बेसिकली जाते हैं, आप बिडिंग प्रोसेस के अंदर जाते हैं और वहाँ पे आप डिसाइड करते हैं कि एक परसेंटेज जो है यहाँ पे मैं लेना चाहता हूँ, बाकी का जो परसेंट परसेंटेज है मैं छोड़ना चाहता हूँ, उसके बाद मेरा कंपनी के ऊपर कोई भी लीगल राइट नहीं रहेगा। मान लीजिए आपने 55% तक बेसिकली जो रिकवरी कर ली तो उसके बाद में बाकी का जो पैसा है आपका सिंपली तरीके से डूब जाने वाला है और आप कंपनी के ऊपर बाकी जो है एक्स्ट्रा कुछ भी क्लेम नहीं कर पाओगे। तो गाइस प्रो इसके अंदर ये रहेगा कि एक तो इंस्टेंटली यहाँ पे आपको गारंटीड जो है पेमेंट मिलने वाली है, जो भी आप परसेंटेज डिसाइड करोगे, लेकिन उसके अंदर कौन सी रहेगा कि मैक्सिमम जो रिकवरी है वो केवल 55% तक ही होगी। दूसरा गाइस इनके पास में जो ऑप्शन है नॉन आरडीए का, मान लीजिए आप बिडिंग प्रोसेस के अंदर भाग नहीं लेते हैं तो गाइस यहाँ पे आपकी जो रिकवरी है वो 100% भी यहाँ पे डेफिनेटली हो सकती है। वो कैसे होगी कि मान लीजिए कि स्टार्टिंग के अंदर जितने भी मान लीजिए अगर 100 क्रेडिटर है, 100 क्रेडिटर्स में से मान लीजिए 60 ये बोलते कि हम लोग तो भैया आरडीए प्रोसेस के अंदर पार्टिसिपेट करने वाले हैं, तो गाइस उसमें से क्या होगा कि जितना भी लिक्विड के अंदर बैलेंस बचेगा वो तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, और साथ में गाइस कंपनी की जो लाइबिलिटीज़ है ना उस तरीके से यहाँ पे कम हो जाएगी। कम ऐसी हो जाएगी क्योंकि जितने भी लोग होंगे वो अपना परसेंटेज यहाँ पे छोड़ने वाले हैं जो भी आरडीए के अंदर पार्टिसिपेट करेंगे। तो इससे होगा क्या, अगर फ्यूचर के अंदर इलिक्विड असेट्स भी यहाँ पे लिक्विड के अंदर कन्वर्ट वगैरह रहती है तो यहाँ पे आपका जो रिकवरी का चांसेस है वो यहाँ पे 100% है। लेकिन इसके साथ में कौन सी ये भी है कि आपको रिस्क लेना पड़ेगा। रिस्क क्या है यहाँ पे कि जो काउंटर पार्टी है, जो तीन काउंटर पार्टी है, उनसे पैसा मिलना चाहिए। अगर उनसे पैसा नहीं मिलेगा तो आपका भी जो परसेंटेज है वो यहाँ पे डेफिनेटली गिरने वाला है। सो गाइस इस तरह से vauld ने यहाँ पे दो चीज़ें बेसिकली डिसाइड की है कि पहले हम लोग आरडीए के लिए यहाँ पे लोगों को इन्वाइट करेंगे, जो भी पार्टिसिपेट करेगा उसके अंदर पहले उन सभी क्रेडिटर्स को सल्टा देंगे, फिर बाकी बचा हुआ जितना भी अमाउंट रहेगा वो सारा का सारा लिक्विड में से उनको पे कर दिया जाएगा, और बाकी फिर जितने क्रेडिटर्स बचेंगे जिन्होंने आरडीए के अंदर पार्टिसिपेट नहीं किया है उनका जो है जो इलिक्विड असेट्स है उसके अंदर भी बेसिकली उनका यहाँ पे राइट वगैरह रहेगा। तो अगर गाइस मैं डेट्स की यहाँ पे बात करूँ तो 11 मई को इनकी मीटिंग वगैरह होने वाली है, जो मैंने आपको डिस्कशन बताई उसी के ऊपर मीटिंग वगैरह होने वाली है। फिर गाइस 24 मई से लेकर 31 मई तक आपको टाइम दिया जाएगा, आपको वोट करना पड़ेगा, आपको ऑनलाइन सभी को लिंक वगैरह मिलेगी, आपको यस या फिर नो जो भी मैंने आपको रजिस्ट्रेशन प्लान बताया और जो भी इन्होंने ईमेल भेजा है उसके अकॉर्डिंग आपको यस और नो यहाँ पे बताना पड़ेगा।
अगर वोट इनका पास हो जाता है, अगर कंफर्म हो जाता है, तो यहाँ पे जो first week of the July है तो क्रिएटर्स क्या कर पाएंगे, आप ये जितने भी यहाँ पे कॉइन्स वगैरह देख रहे हैं तो इनके पास में भी जो डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए जो लिक्विड असेट्स के अंदर जो कॉइन्स है वो लिमिटेड है। लिमिटेड इन द सेंस कि उनके पास में मान लीजिए क्रिप्टो के अंदर कॉइन्स है, कुछ यूएसडीटी के अंदर कॉइन्स है, तो आपके कुछ ऐसे कॉइन्स भी है तो उसको आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा। कन्वर्ट करना पड़ेगा मान लीजिए जैसे कि मेरे पास में अगर ये जीआरटी वगैरह है, एक्सएमआर वगैरह है, तो उनको मैं बीटीसी के अंदर यहाँ पे कन्वर्ट कर सकता हूँ। साथ में गाइस इनका जो सेकंड वीक होगा उस टाइम पे ये आरडी के लिए जो है बिडिंग प्रोसेस के लिए बेसिकली इनको ये इन्वाइट करेंगे लोगों को। फिर थर्ड और फोर्थ वीक होगा जो जुलाई का, वो पेमेंट वगैरह उनका सक्सेसफुल रहेगा। और फोर्थ वीक के अंदर जितने भी क्रेडिटर्स बचेंगे, बाकी के जो क्रेडिटर्स बचेंगे जो आरडीए प्रोसेस के अंदर पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, उन सभी को पेमेंट कर दिया जाएगा। तो राइट now ये बेसिकली जो भी प्लान है इनके पास में जो भी लिक्विड असेट्स है उन सभी को ये बांटने का बेसिकली पूरा का पूरा यहाँ पे इन्होंने लोगों ने जो है प्रपोजल वगैरह दे रखा है। इसके अलावा गाइस इन्होंने एक स्पेशल वेबसाइट भी बना रखी है क्रॉल ऑल करके। ये बेसिकली एक मीडिएटर है जो पूरा का पूरा जितना भी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है उसको यहाँ पे हैंडल करने वाला है और इसके लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। तो गाइस ये वाली जो वेबसाइट है वो बेसिकली आपको एक पासवर्ड भी यहाँ पे भेजेगी, तो आपका कितना क्लेम है वो आप इस वेबसाइट के थ्रू यहाँ पे जान सकते हो। तो यहाँ पे click here to access the documentation का लिंक दिया हुआ है और इसके अंदर आपको पासवर्ड डालना पड़ेगा। पासवर्ड आपकी ईमेल आईडी के ऊपर आएगा, वो पासवर्ड अगर आप डालोगे तो यहाँ पे आपके जितने भी क्लेम्स होंगे आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी के साथ में वो सारे क्लेम्स आप यहाँ पे देख सकते हो। सो गाइस ये था पूरा का पूरा यहाँ पे समरी। हो सकता है मैंने कुछ पॉइंट्स यहाँ पे गलत वगैरह बोले हो, तो क्लैरिफिकेशन के लिए प्लीज इस ईमेल को यहाँ पे जरूर रीड आउट कर लीजिएगा। जितने भी vauld के यूजर्स हैं सभी को ये ईमेल यहाँ पे मिला हुआ है। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोग की कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.